असम के कारवी जीला के अंगलंग में स्थित मैलू हिंदी हाई स्कूल की हालत बत सबत्तर हो गई है असम के कारवी अंगलंग जीला के मैलू हिंदी हाई स्कूल के उपर प्रसासन की नजर तक नहीं जा रही है मैलू हिंदी हाई स्कूल के प्रतानचारे अश्री सत्त नरायन सिंग यादव का कहना है कि इस स्कूल का निर्मान 1987 में हुआ था और तब से लेकर आज तक इस स्कूल की हालत में कोई सुधार नहीं हुआ है आपको बता दे कि स्कूल की हालत इतनी खराब है कि स्कूल का जो ढाचा है वो बिल्कुल कमजोर हो गया है और किसी भी वक्त कोई घटना यहां घट सकती है आपको पताते चले कि मैलू हिंदी हाई स्कूल कि सोचेंग ब्लॉक के अंडर में आता है हैरान कर देने वे बात यह है कि ना तो सोचेंग ब्लॉक के करमचारी और ना ही असम सरकार की नजर अभी तक इस मामले पर पड़ी है प्रदेश सरकार दोवारा किये जा रहला पर वाही के वज़ा से देश का भविश्य से खत्रे में है असम से संजे कुमार सिंग की रिपोर्ट